बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है? ठीक ठाक है। आज का जो हमारा मेन टॉपिक है वो ये है कि बकरों के विटामिन कैसे पूरे करने हैं और बकरे के विटामिन की कमी की निशानी जो सबसे अच्छी, सबसे आम और सबसे मेजर निशानी ये है, आपको एक मिनट में पता लग जाएगा उसमें विटामिन की कमी है। बकरा जो अपने आगे वाले दो पाँव है ना, वो आगे की तरफ रखेगा, यानी कि पाँव को दबा के रखेगा, पाँव आगे की तरफ निकले होंगे, वो पाँव बिल्कुल सीधे नहीं रखेगा। ये सबसे बड़ी निशानी है विटामिन की कमी की। और उसका सबसे अच्छा हल मेरी नज़र में तो खुराक वगैरह में कोई नहीं है, आप जितनी मर्ज़ी खुराकें दे लें, क्योंकि मैंने तो 10-12 साल हो गए ये शौक करते हुए और मैंने बड़ी खुराकें दे के ट्राई किया हुआ है, पर फ़र्क नहीं पड़ता। फ़र्क पड़ता है पर जाके वो 8-9 माह लग जाते हैं, जब कुर्बानी के नज़दीक जानवर चला जाता है, पर हमें उस टाइम फ़ायदा कोई नहीं उसका। अगर उसकी कमी को जल्दी पूरा करने के लिए आप कहते हैं कि 1-2 माह में कमी पूरी हो जाए, उसका जो सबसे अच्छा और सबसे सस्ता हल यही है, वो ये है। ये देखें, ये AMI-VICOM का इंजेक्शन है, ये 50 एम एल की वाइल है। आपने क्या करना है, आपके पास अगर बड़ा बकरा है 6 दांत, तो आपने ये 5 सीसी इंजेक्शन रोज़ाना लगाना है। एक यानी कि 10 दिन में ये वाइल ख़त्म हो जाएगी, ठीक है। फिर आपने बकरे को 20 दिन स्टे देना है, ये इंजेक्शन लगाने, 10 दिन इंजेक्शन लगाने का 20 दिन स्टे देना लाजमी। फिर 20 दिन स्टे दे के फिर नेक्स्ट मंथ आपने फिर ये एक इंजेक्शन पूरा कर देना है, 5-5 सीसी करके 10 दिन में, ठीक है। ये दो वाइलें बड़ी हैं, दो वाइलों में इंशाल्लाह फ़र्क पड़ जाएगा। अगर आपका बकरा 2 दांत है या आपका बकरा 4 दांत है, 2 दांत बकरे को आप ये 1.5 सीसी या 2 सीसी लगा दें, काफ़ी है। और जो 4 दांत है उसे आप 3 सीसी लगा दें। हाँ, बकरियों के आप लगा सकते हैं, हाँ जो हमला बकरियाँ हो, प्रेग्नेंट हो, आपने ये क्या करना है, उसे पहले 2 माह लगाना है, बस बड़ा पहले 2 माह, इसे इसे 2 माह लगाएं, यूज़ करें, ठीक है। तो उसमें फ़र्क पड़ जाएगा, बकरी में विटामिन उसके भी पूरे हो जाएंगे इंशाल्लाह, ठीक है ना। और ये जो इंजेक्शन है, ये आपने जब बकरा बीमार हो ना, यानी कि टेम्परेचर हो उसे, तो आपने इंजेक्शन फिर नहीं लगाना। विटामिन का कोई भी इंजेक्शन हो, बकरा टेम्परेचर हो बकरे को, आप उसे इंजेक्शन ना लगाएं ये वाला, क्योंकि ये फिर नुकसानदेह होता है। और ये कई मैंने बंदे देखे हैं वो बीमारी में भी विटामिन का इंजेक्शन लगा देते हैं, यानी कि बीमारी पैनाकार्ड के साथ ये लगा दिया, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, हालांकि उल्टा ये बकरा ख़राब होगा, ठीक है। बीमार जब बकरा हो या बकरी हो, आपने इंजेक्शन बिल्कुल नहीं लगाना उसे, ठीक है। और किसी चीज़ की रहनुमाई चाहिए तो बता दीजिएगा, और चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें। मेहरबानी, शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।